Hello everyone, welcome to our YouTube channel JK latest info. तो यहाँ पर हम Current Affairs डिस्कस करेंगे, जैसा कि हम डेली Current Affairs डिस्कस किया करते हैं वैसे ही हम सिक्स्थ और सेवन्थ September के आज हम Current Affairs डिस्कस डिस्कस करेंगे। जो भी टॉप फिफ्टीन क्वेश्चन है वो डिस्कस करेंगे। संडे के जो Current Affairs है वो मैं मंडे को कंबाइन करके डिस्कस करता हूँ, तो आज के दिन हमारे संडे और मंडे के Current Affairs डिस्कस होने जा रहे हैं। टॉप फिफ्टीन क्वेश्चन जो मुझे लगे मैं वो आपसे डिस्कस कर रहा हूँ। यहाँ पर सबसे पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन में है और pdf का जो लिंक है वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और साथ ही साथ pdf जो आपको टेलीग्राम में भी मिल जाएगा। यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन की बात करें, कहा गया है name the Bollywood actor who has been appointed by the private life insurance insurer Bajaj Allianz Allianz Life Insurance Company Limited as its brand ambassador. देखो बिल्कुल बेसिक सा क्वेश्चन है, आप अगर Current Affairs में इंटरेस्टेड हो या न्यूज़ वगैरह देखते हो तो आपको पता लग गया होगा, या फिर न्यूज़पेपर पढ़ते हो तो। यहाँ पर Bajaj Allianz Life Insurance Company Limited की बात करें, उन्होंने अपना ब्रांड एम्बेसडर किसे अपॉइंट किया ये आपको बताना था। क्या वो रणवीर सिंह को अपॉइंट किया ब्रांड एम्बेसडर, या विकी कौशल को, आयुष्मान खुराना को, या फिर कार्तिक आर्यन को? तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर रहेगा वो ऑप्शन नंबर सी रहेगा, आयुष्मान खुराना को ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है Bajaj Allianz Life Insurance Company के द्वारा। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। यहाँ पर देखिए आप अपनी तरफ से गेस वर्क भी लगा सकते हो, अगर किसी को नॉलेज वगैरह है तो वो Current Affairs का आंसर जो भी क्वेश्चंस होंगे उनका आंसर्स मेरे बोलने से पहले पहले कमेंट सेक्शन में बताएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, कहा गया है हु हैज़ लॉन्च्ड, किसने लॉन्च किया है इंग्लिश प्रो। इंग्लिश प्रो एक फ्री मोबाइल एप्लीकेशन है, किसने इसे लॉन्च किया और डेवलप किसने किया है? डेवलप किया है English and Foreign Languages University Hyderabad ने। बट लॉन्च किसने किया है यहाँ पर आपको ये पूछा गया है। इस इंग्लिश प्रो एप्लीकेशन की बात करें, इसको लॉन्च किसने किया है? पीयूष गोयल जी ने लॉन्च किया है, अमित शाह जी ने, या रमेश पोखरियाल निशांक जी ने, या फिर गिरिराज सिंह ने। सभी हमारे मिनिस्टर्स हैं। तो किसने लॉन्च किया है? रमेश पोखरियाल निशांक। आपने मुझे बताना है ये कौन से मिनिस्टर हैं, आपने कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ। यहाँ पर कहा गया which day is observed as the International Day of Clean Air for Blue Skies. कौन सा डे जो है आपको पता है September में हमने कई सारे मंथ डिस्कस किए थे। हम यहाँ पर बात करें कौन सा जो डे है वो ऐसा ऑब्जर्व किया जाता है, International Day of Clean Air for Blue Skies. Fourth September correct answer रहेगा, या सिक्स September रहेगा, या फिर सेवन September है, फिर एट September है। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर रहने वाला है वो सेवन September रहने वाला है। इसी के साथ आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पर बात कर लेते हैं। कहा गया which government has relaunched its anti dengue campaign ten sorry ten दस हफ्ते दस बजे दस मिनट। कौन सी सरकार ने दोबारा से लॉन्च किया है उनका anti dengue campaign. Anti dengue आपको पता है ब्रीडिंग सीजन ब्रीडिंग सीजन चल रहा है इस टाइम यहाँ पर, तो डेंगू वगैरह के होने के बड़े बड़े चांसेस यहाँ पर रहते हैं। तो उसी को चल लेते ले, उसी को देखते हुए दस हफ्ते दस बजे दस मिनट वाला कैंपेन यहाँ पर लॉन्च किया है। कौन सी सरकार ने इसे दोबारा से लॉन्च किया है? दिल्ली सरकार ने, हरियाणा की सरकार ने, पंजाब की सरकार ने, फिर केरला की सरकार ने। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर रहने वाला है वो दिल्ली गवर्नमेंट रहने वाला है। इसके अकॉर्डिंग क्या है कि इन्होंने कहा कि दस हफ्ते तक तुमने काम करना है, दस बजे दस बजे दस हफ्ते मतलब हफ्ते में कोई भी एक दिन निकालो, उसमें तुमने दस बजे का करना है, दस मिनट के लिए घर की सफाई वगैरह करनी है, कहीं पे पानी वगैरह स्टोर है तो वो वगैरह फेंक देना है। क्लियरली मतलब सिंपल कहने की सिंपल लैंग्वेज में कहा जाए तो तुम्हें सफाई करनी है दस मिनट के लिए कम से कम, दस हफ्ते तक ये काम करना है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ चलते हैं। यहाँ पर कहा गया है विच स्टेट या फिर यूटी, कौन सी स्टेट या फिर यूपी यूटी <laughs> ने टॉप किया है ईज ऑफ डूइंग बिजनेस की जो रैंकिंग लाई है, पहले कंट्री वाइज जब स्टेट वाइज भी लेकर आए तो हमारे इंडिया में कौन सी स्टेट या फिर यूटी ने इस रैंकिंग में टॉप किया है जिसका नाम है ईज ऑफ डूइंग बिजनेस। तो यहाँ पर तेलंगाना, तेलंगाना ने टॉप किया है, आंध्र प्रदेश ने टॉप किया है, या फिर दिल्ली ने टॉप किया है, या फिर केरला ने टॉप किया है। यहाँ पर जो टॉप किया है वो आंध्र प्रदेश ने किया है ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में, तो बी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट रहेगा। आगे बढ़ने से पहले आपको बताना चाहूँगा हमारा Instagram भी Jk Latestinfo के नाम से है, हमारा टेलीग्राम जो ग्रुप है वो भी Jk Latestinfo के नाम से है, हालांकि उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाता है, और ट्विटर भी Jklatestinfo के नाम से है। आगे चलते हैं, यहाँ पर कहा गया है who became the first women IG to lead CRPF in Kashmir. कौन पहले वुमेन आईजी बन चुके हैं जो सीआरपीएफ को लीड करने जा रहे हैं कश्मीर में? ये सभी के सभी जो है ना आईपीएस ऑफिसर्स हैं, तो क्या वो संयुक्ता पराशर हैं, या वो सोनिया नारंग हैं, डॉक्टर बी संध्या हैं, या फिर वो चारू सिंह हैं? सभी के सभी वुमेन आईपीएस ऑफिसर्स हैं, बट इनमें से कौन है जो वुमेन आईजी बनकर लीड करने जा रहे हैं सीआरपीएफ को कश्मीर में? तो जो करेक्ट आंसर रहेगा वो जिनको थोड़ी जम्मू की नॉलेज है कि जम्मू के सीआरपीएफ के आईजी कौन से, तो उनको पता होगा चारू सिंह, जो कि जम्मू के पहले वुमेन, पहली वुमेन आई, पहली वुमेन आईपीएस ऑफिसर, सॉरी पहले वुमेन आईजी बन गए जो सीआरपीएफ को लीड करने जा रहे हैं कश्मीर में, इससे पहले जम्मू में लीड कर रहे थे, तो आईपीएस ऑफिसर हैं ये। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ बढ़ते हैं। कहा गया है विरुद्धनगर की बात करें, विरुद्धनगर डिस्ट्रिक्ट की बात करें, जिसको सेलेक्ट किया गया है कि वो स्टेट की पहली फुल्ली डिजिटल इकोनॉमी डिस्ट्रिक्ट है। स्टेट की एक ऐसी डिस्ट्रिक्ट है जो पहली मतलब फुल्ली डिजिटल इकोनॉमी डिस्ट्रिक्ट है, कौन सी स्टेट को ये बिलोंग करती है? ये विरुद्धनगर डिस्ट्रिक्ट की बात करें, सेंटर की तरफ से डाटा शेयर किया गया जहाँ पे एक डिस्ट्रिक्ट को माना गया कि हाँ यहाँ पे फुल्ली डिजिटल इकोनॉमी डिस्ट्रिक्ट है ये। तो जो विरुद्धनगर डिस्ट्रिक्ट है कौन सी स्टेट को बिलोंग करता है? ये केरला को बिलोंग करता है, या फिर तमिलनाडु को, या आंध्र प्रदेश को, या तेलंगाना को? तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर रहेगा वो बी ऑप्शन रहेगा, तमिलनाडु। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर एट की बात कर लेते हैं। कहा गया है which state government has decided to cut down the salaries of MLAs, ministers by thirty percent for one year. कौन सी स्टेट गवर्नमेंट ने डिसाइड किया है कि जो अपने एमएलए वगैरह उनके सैलरी मिनिस्टर्स उनकी सैलरी को तीस परसेंट तक कम किया जाएगा एक साल के लिए? तो ये काम किया है गुजरात सरकार ने, तो बी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट रहेगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। यहाँ पर कहा गया है dash partners with cyber space foundation, cyber peace foundation, पहले भी मैं साइबर स्पेस लिख रहा था, किसने पार्टनरशिप किया है साइबर पीस फाउंडेशन के साथ ताकि वो अवेयरनेस क्रिएट कर सके साइबर सेफ्टी को लेकर? स्टूडेंट्स में साइबर सेफ्टी को लेकर अवेयरनेस क्रिएट की जाएगी, तो किसने पार्टनरशिप किया है साइबर साइबर पीस फाउंडेशन के साथ? गूगल ने, व्हाट्सएप ने, फेसबुक ने या फिर इनमें से कुछ भी नहीं है। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर रहने वाला है वो ऑप्शन नंबर बी रहने वाला है व्हाट्सएप। हालांकि फेसबुक ने ही ऑन किया है व्हाट्सएप को, बट यहाँ पे करेक्ट आंसर बताना था तो बी ऑप्शन व्हाट्सएप यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं और प्रोग्राम का अगर मैं आपको नाम बताऊं तो ये ई रखवाली इस तरह से कुछ नाम है, मुझे कंफर्म नहीं आता, लेकिन ई रखवाली तक करके कुछ नाम था, वो मतलब इस कैंपेन का नाम रखा गया है। आगे चलते हैं, यहाँ पर कहा गया कौन सी कंट्री जो उसकी लार्जेस्ट नेवी है, वर्ल्ड में सबसे बड़ी नेवी कौन सी कंट्री की है। ये जो रिपोर्ट है ये पेंटागो रिपोर्ट है, उसके अकॉर्डिंग ये डाटा शेयर किया गया, तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर रहेगा वो ऑप्शन नंबर सी चाइना रहने वाला है। आगे चलते हैं इलेवेंथ क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर कहा गया which of the following state, कौन सी स्टेट ने रिसेंटली लॉन्च किया है स्वयं स्कीम ताकि वो प्रोवाइड कर सके सेल्फ एम्प्लॉयमेंट अप्रॉक्सीमेटली दो लाख यूथ को। उस स्टेट के दो लाख जो युवा हैं उनको एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड की जाएगी। तो एक लॉन्च की गई एप्लीकेशन, इसका नाम है स्वयं। ये किसने लॉन्च किया है? असम ने, पंजाब ने, केरल ने या फिर तेलंगाना ने। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर रहने वाला है वो असम रहने वाला है। स्वामी विवेकानंद ए से असम में पढ़ रहा था, इसको मैं इसको इसलिए मैंने आपको यहाँ पे फुल फॉर्म नहीं बताई है। तो आप में से कोई भी स्टूडेंट अगर किसी को फुल फॉर्म पता है स्वयं की फुल फॉर्म क्या है, तो वो एक बार कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता देना, ताकि जो भी कमेंट सेक्शन की तरफ जाएगा उसको वहाँ पर भी कुछ ना कुछ सीखने को मिले। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की बात करते हैं। यहाँ पर कहा गया दिल्ली की पेयरिंग की गई कौन से स्टेट के साथ एक भारत श्रेष्ठ भारत। मैंने आपको पहले भी बताया था हाल ही में Current Affairs में कि इससे पहले उत्तराखंड के बारे में बताया था कि उत्तराखंड और कर्नाटक की पेयरिंग की गई है एक भारत श्रेष्ठ भारत के अंदर। अब दिल्ली की पेयरिंग किसके साथ की गई है? केरला के साथ, पंजाब के साथ, तेलंगाना के फिर सिक्किम के साथ। तो दिल्ली की जो पेयरिंग की गई है वो सिक्किम के साथ की गई है, डी ऑप्शन करेक्ट रहेगा। पहले असम के साथ भी थी, अब सिक्किम के साथ भी पेयरिंग की गई है, तो डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन की बात कर लेते हैं। कहा गया है according to the National Statistical Office, अगर हम नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस की बात करें अकॉर्डिंग इंडिया की जो जी जीडीपी है अप्रैल जून की वो कॉन्ट्रैक्ट हो गए कितने परसेंट से। तो यहाँ पर इसका आंसर, इस क्वेश्चन नंबर थर्टीन का आंसर क्या रहने वाला है वो आपने कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है। आप ऑप्शन वाइज नहीं बताना, मतलब ये नहीं बताना कि ए ऑप्शन करेक्ट है, बी करेक्ट है, सी करेक्ट है, डी करेक्ट है। आप परसेंटेज की टर्म्स में बताना कि कौन सा आंसर सही हो जाएगा, ठीक है। तो वो अपने कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना, ये आपके लिए काम है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की बात कर लेते हैं। यहाँ पर कहा गया which of the following country commits the policy of no arm supply to Pakistan. कौन सी कंट्री ने कमिट किया है कि वो किसी भी तरह के आर्म्स वगैरह जो है वो सप्लाई नहीं करेंगे पाकिस्तान को? क्या ये काम रशिया ने किया है, फ्रांस ने किया है, यूएस ने किया है, इसराइल ने किया है? तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर रहने वाला है वो रशिया रहने वाला है। रशिया जो है किसी भी तरह के आर्म्स वगैरह की सप्लाई नहीं करेगा पाकिस्तान को। लास्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। यहाँ पे कहा गया है Facebook stated that it will ban all the political ads for a week before. Facebook ने कहा है कि वो एक मतलब जितने भी पॉलिटिकल एड्स वहाँ पर चलेंगे फेसबुक में उनको बैन कर देगा एक हफ्ते के लिए।
क्यों कहा है, मतलब किससे पहले पहले बैन करेगा, यूएस इलेक्शन से पहले बैन करेगा, जर्मन इलेक्शन से पहले, जापान इलेक्शन या सभी के सभी इलेक्शन से पहले। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर रहने वाला है वो यूएस इलेक्शन से, यूएस इलेक्शन से एक हफ्ता पहले जो फेसबुक है वो सभी पॉलिटिकल एड्स को बैन कर देगा। अगर आपको हमारे आज का सेशन अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करके बता देना एक बार, और कमेंट सेक्शन में किसी भी तरह का डाउट रहा है तो कमेंट करके ज़रूर बताना। थैंक यू, जय हिंद।